नमस्कार दोस्तों आप से विका स्वागत है एश्टो गुरू चैनल में दोस्तों मैं आपके लेकर आया हूँ 9 से 12 जनवरी के लिए धैनिक राशिफल आईए शुरू करते हैं और देखते हैं आपका आने वाला दिन कैसा रहेगा पाच्वी राशी लेते हैं लियो यानि सिंग राशी सिंग राशी 9 जनवरी अच्छा दिन रहेगा इस दिन इश्वर भक्ति की और आपका जुकाओ होगा सत्विक विचारों के आप स्वामी रहेंगे और अपने मन से और अपने अंतर मन से भी आप बड़े ही अच्छे सरल और सच्चे इनसान रहेंगे इस दिन आप जिन बातों को कहेंगे उन्हें पूरा भी करेंगे यानि सत्यता का पुट आपकी बातों में होगा आपके कारे में होगा आपके आचरण में भी होगा बुरी तरह भी गड़ सकता है, इसलिए दस्तारी को कोई नया कारे ना करें, और अगर जो कारे चल रहा है, पहले से चला आ रहा है, उसमें दस्तारी को कोई हस्तक छेट ना करें, जो जैसा चल रहा है उसे चलने दें, इस दिन दूसरों पर भरोसा बिलकुल ना करें, अपने भी बड़े कारे को हाथ में नहीं लेना चाहिए और अपनी सलाह तो भूल कर भी किसी को नहीं देनी चाहिए 11 जनवरी का दिन ऐसा रहेगा जब आप अपने उपलब्धियों से जदा अपनी कमियों को देखते रहेंगे इस दिन आपका पूरा फोकस आपकी नाकामियाबियों पर होगा और आप स्वयम को एक नाकामियाब इंसान मानने को बाद्धे हो जाएंगे लेकिन अगर आप स्वयम को देखें यहाँ पर मैं कहरा हूँ कि आप स्वयम को ना कि कोई और आपको आपको ही करना है आप ही अपने आपको अपनी पुरानी उकलब्धियों को अगर याद कराते हैं आप ही अगर अपने आपको ये बताते हैं कि आप कितने सक्षम, कितने चतुर, कितने योग्य हैं तो यकीन मानिए सारी नाकामियाबियां आपके सामने से हट जाएंगी गायब हो जाएंगी आप अपनी युगता जब अपने आपको याद दिलाएंगे तो आपके confidence में बेतहाशा फृद्धी होगी और चीजों को आप अपने फेवर में मोडने में कामियाब हो जाएंगे लेकिन अगर आपने अपनी कमियों वाले विचार को हावी होने दिया तो आपका पूरा दिन 11 तारिक का खराब हो सकता है इसलिए इस दिन अपने उपर थोड़ा सा ज्यादा मिहनत करें अपने आपको confidence में रखने का पूरा प्रयास करें 12 जनवरी एक ऐसा दिन रहेगा जब विवाजनित खुशियां आपको प्राप्त हो सकती है इस दिन परिवार में हर्श और उल्लास का वतवरण बना रहेगा किसी शादी या समारो में आपको आमंत्रित किया जा सकता है आप मुख्य अतिति के रूप में भी शामिल हो सकते हैं आपके द्वारा किये गए कार्यों के इस दिन चहुँ और परशनशा होगी वियापारी छेतरों में आपको लाब मिलेगा कार्य के छेतर में जौब के छेतर में आपकी परशनशा भी होगी अपने जीवन साथी के साथ आप एक अच्छा समय इस दिन बिताएंगे और बारा तारिक को आपकी विवाह पर मतलब अगर आप आविवाहित हैं तो आपके विवाह पर परिचर्चाएं चल सकते हैं इस दिन आप जो भी कारिख करेंगे वह बहुत ही सधे हुए तरीके से करेंगे यानि योजना बदतरी कैसे करेंगे जिसकी वज़ा से आपकी तारीफ होगी और आपकी प्रतिष्ठा में वृत्धी होगी इन चारो दिनों में प्रेम सम्मंदों के लिए 10 और 11 तारीक अच्छेतियां नहीं हैं नौ और 12 बढ़ियां हैं जबकि ववाहिक जीवन के लिए और व्यापार के लिए केवल 10 तारीक अच्छेतिति नहीं हैं बाकि 3 दिन बढ़ियां रहेंगे तो दोस्तों ये था देनिक राशिफल 9 से 12 जनवरी के लिए आपको ये कारेकरेम कैसा लगा अपने अनुभो अपने सुझाओ और कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करिए शेर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए गाए धन्यवाद नमस्कार